Hello everyone, welcome to Easyway. Easyway channel पर आप सभी का स्वागत है। इस लेसन में हम लोग पढ़ाई करने वाले हैं, स्टडी करने वाले हैं वायुमंडल यानी atmosphere के बारे में, ठीक है। यह वीडियो, यह लेसन उस स्टूडेंट के लिए है जो कि RRB NTPC और ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये चैप्टर क्लास होने वाली है। और आज तक हम ऐसा बात नहीं बोले हैं, लेकिन आज आप लोगों से एक बात शेयर करना चाहते हैं कि जो हमारा चैनल है Easyway, उस पर आज तक कभी भी कोई भी आलतू फालतू की बात नहीं होती है। एकदम वहीं पर उतना ही कंटेंट लेके आते हैं आपके लिए जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड हो, ठीक है। जितना कि एग्ज़ाम में एकदम जितना कम से कम पढ़ाई, कम से कम चीज़ टाइम में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आपके साथ प्रोवाइड किया जाए, ठीक है। क्योंकि देखिए सिलेबस का कोई अंत नहीं होता है, ज्ञान का कोई अंत नहीं है, बहुत विशाल है, सागर है। उतना पढ़ने चलिएगा तो फिर एग्ज़ाम, कंपटीशन एग्ज़ाम नहीं निकल पाएगा, कम्पिटिटिव एग्ज़ाम नहीं निकलेगा। तो कम्पिटिटिव एग्ज़ाम निकलने के लिए मेरा जो मानना है कि एकदम सेलेक्टेड टॉपिक पढ़िए, ठीक है। सेलेक्टेड टॉपिक पढ़िए, सेलेक्टेड टाइम में एकदम कम टॉपिक कर, करके अच्छा स्कोर कर लेते हैं, ठीक है। तो इसलिए मेरा ये उद्देश्य रहता है, हमारा जो Easyway channel है उसका एक ही उद्देश्य है कि कम टाइम में, सबसे कम टाइम में जो अच्छा ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट आप तक पहुंचा सके, ठीक है। जैसे जितना भी देखते होंगे मेरा वीडियो 10 मिनट 20 मिनट का होता है, उसमें हम बहुत ज़्यादा कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करते हैं, कुछ इधर उधर की बात नहीं करते हैं। सारा जो वीडियो शुरू करते हैं स्टार्ट कर देते हैं पढ़ाना कि हाँ भाई आपका ये कंटेंट है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है, काफ़ी अगर जो आप अच्छे से मेरे वीडियो को देख देखते होंगे ध्यान से और एग्जाम देने के लिए आप जा रहे हैं तो आपको सच में रियलाइज़ करेंगे कि हाँ कुछ हमको फ़ायदा हुआ है इस चैनल से, ठीक है। तो बस इतना ही इस वीडियो में कहना चाहेंगे। आगे बाकी पढ़ाई करिए, वीडियो को लंबा नहीं करना चाहेंगे हम, पढ़ाई करिए आपका, क्योंकि स्टूडेंट का टाइम बहुत कीमती होता है, स्टूडेंट का टाइम वेस्ट करना बहुत बड़ा गुनाह है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम लोग वायुमंडल में क्या पढ़ेंगे, वायुमंडल की संगठन, ठीक है। यहाँ हमारा जो atmosphere है, वायुमंडल है, उसमें कौन कौन सी गैस पाई जाती है, ठीक है, और उस गैस के कितने परसेंट मतलब उसका मात्रा क्या होती है, ये हम लोग देखेंगे, ठीक है। कौन कौन सी गैस पाई जाती है और उसका परसेंटेज क्या होता है, ठीक है। और फिर जो हमारा atmosphere है, वायुमंडल, उसका कितने परत होते हैं, उसका संरचना किस प्रकार का है और उसका फीचर मतलब उस संरचना का क्या परिभाषा है, क्या विशेषताएं हैं, उसका फंक्शन क्या है, सारा कुछ इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। एक बात और बता दें, इस लेसन में हम लोग उतना ही पढ़ेंगे जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बार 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 पूछे जाते हैं, जहाँ से आपको 90% क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, उतना ही टॉपिक आपको हम 20 मिनट के 10 से 15 मिनट में पढ़ा देंगे, ठीक है। जहाँ से अगर जो atmosphere किसी भी RRB NTPC group D का पिछले 20 साल का क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, 18 साल का, 2018 तक, उसमें देखिएगा जो वायुमंडल से उठाइएगा क्वेश्चन तो जितना टॉपिक जितना अभी हम इस वीडियो में इस क्लास में पढ़ाएंगे, इस लेसन में पढ़ाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं पूछा जाता, उसमें से आपका 90% क्वेश्चन लड़ जाएंगे, ठीक है। इतना ही से पूछे जाते हैं वायुमंडल मतलब कि atmosphere चैप्टर से, टॉपिक से, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, तो हम बात कर रहे थे कि हमारे जो atmosphere है उसमें गैस कौन कौन से गैस पाए जाते हैं, कितने परसेंट का गैस। तो पहला क्वेश्चन तो यहाँ बनता है कि हमारे बनता क्या है कि मतलब कि एग्जाम में आया हुआ है कि हमारे वायुमंडल में सबसे अधिक गैस कौन सी पाई जाती है, तो वह नाइट्रोजन। कितने परसेंट पाई जाती है भाई? तो seventy eight point eight percent पाई जाती है, ठीक है। यानी कि सौ में जितने पूरे एटमॉस्फेयर में गैस है वो गैस का सेवेंटी एट परसेंट गैस कौन सा है? नाइट्रोजन है। उसके बाद कौन सी गैस है? ऑक्सीजन है। कितने परसेंट है भाई? तो दो बीस पॉइंट नाइन यानी लगभग इक्कीस परसेंट है, ठीक है। यानी हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारा वायुमंडल में, हमारा वातावरण में जितने भी गैस है उसका सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन अपना हिस्सा ले लिया भाई कि चलो मेरा हिस्सा पूरा हो गया, सेवेंटी एट परसेंट वो जगह ले लिया। बाकी जो बचा बाईस परसेंट में, बाईस परसेंट जगह उसमें से बीस इक्कीस परसेंट तो लगभग ऑक्सीजन ले लिया। तो उसमें से जो बचा है उसमें वो उसमें से आर्गन पाई जाती है nine zero point nine three percent, carbon dioxide zero point zero three percent पाई जाती है, neon zero point zero zero one eight percent पाई जाती है, helium zero point zero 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 five percent पाई जाती है, ozone zero point zero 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 six percent पाई जाती है और hydrogen zero point zero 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 five percent पाई जाती है। अब देखिए क्वेश्चन यहाँ से कैसे आते हैं। क्वेश्चन आते हैं, पहला क्वेश्चन तो ये हो गया कि हमारे एटमॉस्फेयर में सबसे ज़्यादा गैस कौन सी पाई जाती है, तो उसका आंसर तो आप दे दिए भैया नाइट्रोजन, ठीक है। अब फिर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हमारे एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन पाई जाती है, कितनी परसेंट ऑक्सीजन पाई जाती है, तो आपका आंसर इक्कीस परसेंट, लगभग इक्कीस परसेंट है, लेकिन अगर ऑप्शन में बीस point ninety two five percent दिया हुआ है तो ये टिक करिएगा, अगर ये नहीं दिया हुआ इक्कीस परसेंट दिया हुआ है तो ये टिक करिएगा, ठीक है। उसके बाद फिर क्वेश्चन बन जाती है कि हमारे गैस, हमारे एटमॉस्फेयर में तीसरी सबसे ज़्यादा पाने जा, पाने जाने वाली गैस कौन सी है, तो तीसरी सबसे ज़्यादा पाने पाई जाने वाली गैस कौन सी है? आर्गन है। कितनी? Zero point nine three percent. फिर क्वेश्चन बनता है कि हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है, उसका कितने परसेंट, कितने मात्रा में पाई जाती है, तो zero point zero three percent मात्रा में पाई जाती है। तो इस तरह से ये जो हम चार क्वेश्चन बनाए, चार क्वेश्चन तो बताए हैं, वो चारों क्वेश्चन तो आपको प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, ठीक है। किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम को आप ले लीजिए, उसमें आता ही आता है, अगर जो वायुमंडल टॉपिक आप पढ़ रहे हैं तो उससे उठा रहे हैं तो। तो ये चार पांच क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अभी तक आए हुए हैं वो हमको बताएं, आपको बताएं, और काफ़ी सारे क्वेश्चन इससे बन सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे वायुमंडल की संरचना, कि हमारा जो वायुमंडल है उसका संरचना किस प्रकार की हुई है। देखिए वायुमंडल की जो संरचना हुई है उसका स्ट्रक्चर हुआ है मेनली पांच भाग में, उसको पांच परत में डिवाइड कर दिया गया है, ठीक है। हम आपको ये भी बताएंगे, ये जो काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है कि कौन सा परत पहला था, troposphere, ये सब रहा, तो इसका हम एक ट्रिक बताएंगे आपको लास्ट में, जिससे आपको ईजिली एक बार अगर जो ट्रिक समझ गए ना तो कभी नहीं भूलिएगा कि हाँ सबसे पहले कौन आता है, उसके बाद कौन आता है, उसके बाद कौन सा परत आती है, ठीक है। क्योंकि याद करना थोड़ा सा, हम खुद जब स्टडी करते थे तो याद करना मुश्किल होता था कि या कंफ्यूज हो जाते थे कि सबसे पहले troposphere, सबसे पहले troposphere आती है या मिसोस्फेयर आती है, तो या एक्सोस्फेयर आती है, तो इसको इस आज के बाद ये कन्फ्यूजन नहीं होगी आपकी, ठीक है। तो देखिए वायुमंडल की जो परतें होती है तो सबसे पहला परत है ना वो है क्षोभ मंडल, हिंदी में इसको कहते हैं क्षोभ मंडल, अंग्रेजी में इसको troposphere कहते हैं, ठीक है।
तो इस वायुमंडल का क्या खासियत है, इसका क्या फीचर है? देखिए क्वेश्चन इसका फीचर से ही बनते हैं, इसका खासियत से मतलब इसका जो फीचर से ही क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं। तो हम उतना ही आपको Easyway चैनल का, का मेरा एक ही मोटो है, एक ही एम है कि हम उतना ही आपको पढ़ाएं जहाँ से क्वेश्चन आता है, ज़्यादा हम पढ़ाएंगे ही नहीं, क्योंकि क्यों फालतू का आपको टाइम वेस्ट कराएं। कम्पिटिटिव कम्पिटिटिव एग्जाम ये है, ज्ञान तो आप पीएचडी करने के लिए बैठे नहीं कि हाँ भैया थेसिस लिखने के लिए तो बैठे नहीं ले अपना कि हाँ भाई पूरा एकदम पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं। अरे उतना ही पढ़ो जितना ज़रूरत है मेरे अनुसार से। अगर आप मुझे फॉलो करते हैं, मुझे पसंद करते हैं, तो मेरा तो यही मानना है, ठीक है। तो इस चैनल पे तो आपको उतना ही पढ़ाएंगे जितना कि ज़रूरत हो, जितना से आपका एग्जाम अच्छे नंबर से क्वालिफाई कर दे, अच्छा नंबर से आपका सिलेक्शन हो जाए, जॉब ले लें, बस उससे ज़्यादा नहीं पढ़ाना है हमको। तो क्षोभ मंडल का मतलब हो गया troposphere, इंग्लिश में इसको troposphere कहते हैं, हिंदी में क्षोभ मंडल हो गया। तो देखिए इस वायुमंडल का क्या खासियत है कि यह वायुमंडल की सबसे निचली परत है, ठीक है। यानी कि जो हमारा वायुमंडल है उसका सबसे निचली परत क्षोभ मंडल है, troposphere है, जिसमें वायुमंडल के संपूर्ण भाग का लगभग पचहत्तर परसेंट पाया जाता है। यानी देखिए मोटा मोटा ये कहना चाहता है, आप इतना समझ लीजिए कि ये जो troposphere है, क्षोभ मंडल है, इसमें जितने भी हमारे वायुमंडल में गैस पाए जाते हैं ना, उसका सेवेंटी फाइव परसेंट गैस इसी वायुमंडल में पाई जाती है, बस यही कहना चाह रहा है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि वायुमंडल का वो कौन सा लेयर है जहाँ पे सेवेंटी फाइव परसेंट सबसे अधिक गैस पाई जाती है, बस सेवेंटी फाइव परसेंट गैस पाई जाती है, वो है troposphere, क्षोभ मंडल, ठीक है। इस पॉइंट से एक ही क्वेश्चन बन सकता है ये है, और घुमा फिरा के कुछ भी पूछेगा, लेकिन ये मेन इसका पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है सभी मौसमी घटना इस परत में संपन्न होती है। देखिए इसी परत में, इसी एटमॉस्फेयर में, वायुमंडल में आपके सभी मौसमी घटना संपन्न होती है, जैसे कि वर्षा ऋतु होना, बादल आना, ये जितना भी मौसम का घटना होता है वो सब इसी परत में होती है, ठीक है। तो यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनेगा कि वो वायुमंडल का कौन सा लेयर है जहाँ पे मौसमी घटना घटित होती है, तो वो आपका troposphere है। अगला जो पॉइंट है वो इस परत की ऊंचाई के साथ तापमान में गिरावट आती है, ठीक है। इस परत में क्या होता है कि जैसे जैसे आप ऊपर बढ़िएगा ना, आपका तापमान डिक्रीज करते जाएगा, घटते जाएगा, और घटने का जो रेट है वो six point four centigrade पर किलोमीटर, यानी कि एक किलोमीटर आप ऊपर जाते हैं तो आपका तापमान में six point four degree centigrade कम हो जाएगा। मान लीजिए आप जीरो डिग्री पे हैं, जीरो यहाँ पे हैं, सतह पे हैं, सतह पे आप मान लीजिए तीस डिग्री आपका सेंटीग्रेड तापमान है, ठीक है। सतह से एक किलोमीटर ऊपर जाइएगा तो आपका हो जाएगा कितना, तेईस पॉइंट छः डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा आपका तापमान, ठीक है। तो यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बनेगा कि वो कौन सा लेयर है जहाँ पे ऊंचाई बढ़ने पे तापमान घटता है, तो वह है troposphere. ये भी पूछा जाएगा कि troposphere में एक डिग्री एक किलोमीटर ऊंचाई ऊपर उड़ने पे कितने डिग्री, कितने सेंटीग्रेड तापमान में कमी आती है, तो वो आपका हो गया six point four degree centigrade तापमान में कमी आती है। तो ये सारा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट रहा troposphere का, जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और बने हैं और आगे बनेंगे, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे एक और पॉइंट इसका troposphere का है कि धरातल से इसकी ऊंचाई आठ, आठ, आठ किलोमीटर होता है ध्रुव पे और अठारह किलोमीटर होता है विषुवत रेखा पे, ठीक है।
अगला जो लेयर है वो है संताप मंडल, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं स्ट्रेटोस्फीयर, ठीक है। इसकी क्या खासियत है भैया ये भी देख ले। तो इसकी क्या खासियत यह है मेरे दोस्त कि यह 18 से 32 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है, यानी पृथ्वी की सतह से, ये पृथ्वी का सतह है, यहाँ से 18 से 32 किलोमीटर के बीच में ये लेयर पाई जाती है, ठीक है। इस परत में ताप, ताप समान रहता है, यानी कि टेम्परेचर आपका सेम रहेगा, सेम टेम्परेचर, ठीक है। यानी इसमें आप ऊंचाई ऊपर जा रहे हैं, नीचे जा रहे हैं, इस लेयर में आपका टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं होगा, आपका तापमान एकदम सेम रहेगा, ठीक है। जैसे मेरा व्यू सेम रहता है, कितना अच्छा भी वीडियो बना दो, कितना अच्छा कंटेंट दे दो, व्यू वही दस बारह इतना ही आते हैं, इससे ज़्यादा तो बढ़ता ही नहीं व्यू। कितना अच्छा भी पढ़ा दो, कितना अच्छा कंटेंट आपको डिलीवर करते हैं, कितना अच्छा कंटेंट आपको देते हैं, फिर भी पता नहीं आप लोग शेयर ही नहीं करते हैं, आप लोग को अच्छा नहीं लगता है, पता नहीं क्या होता है जो व्यू ही नहीं जाता है। चलिए कोई बात नहीं। देखिए अगला पॉइंट है कि जलवाष्प एवं धूल कण नहीं पाए जाते हैं। मतलब इस लेयर में, इस वायुमंडल में क्या होता है कि जलवाष्प, कोई भी धूल, कोई भी कण नहीं पाया जाता है, बादलों का निर्माण नहीं होता है, ठीक है, तथा मौसम की घटनाएं नहीं होती, इसमें बादल नहीं बनते हैं, मौसम की घटनाएं नहीं होती है, ठीक है। तो ये सब के कारण वायुमंडल, वायुयान में मतलब कि इसी, इस लेयर में एरोप्लेन चलती है, ठीक है। तो अब आपसे पहला क्वेश्चन, जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसको थ्री स्टार कहते हैं, वो है कि कौन सा वायुमंडल के परत में, कौन सा एटमॉस्फेयर में हमारा एरोप्लेन उड़ता है, तो वो है स्ट्रेटोस्फीयर में। क्यों? क्योंकि इसमें मौसमी घटनाएं नहीं होती है, बादल नहीं होती, इसमें धूल कण नहीं होती, इसलिए हाँ एरोप्लेन उड़ने के लिए सबसे बेस्ट लेयर है ये, ठीक है। और इसमें टेम्परेचर भी समान रहता है। अगला जो लेयर है वो मध्य लेयर, जिसको हम लोग कहते हैं मेसोस्फीयर, ठीक है। इसकी क्या खासियत है भैया, तो ये संताप मंडल की सीमा साठ किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई, यानी कि आप बत्तीस किलोमीटर से लेकर के साठ किलोमीटर तक इसकी एरिया है भैया, ठीक है। ओजोन परत की कमी की उपस-, की उपस्थिति के कारण इस ओजोन मंडल का अच्छा, इस लेयर में, इस वायुमंडल में क्या होता है, ओजोन परत पाई जाती है। अब भैया ओजोन परत क्या है, तो ओजोन परत देखिए ये है जो सूर्य से, सूर्य की रोशनी से, सूर्य की सूर्य की तरफ से आने वाले अल्ट्रा वायलेट रे को ओजोन लेयर रोक लेती है। अगर नहीं रोकेगी ना तो वो डायरेक्ट पृथ्वी के सतह पे आएगी और बहुत सारी बीमारियां होंगी, ठीक है। तो इसे ये भी पूछ, पूछते हैं कि सूर्य से आने वाली अल्ट्रा वायलेट रे को कौन सी रोकती है, तो ओजोन परत रोकती है। और ओजोन परत कौन सा लेयर में पाया जाता है, तो मेसोस्फीयर मंडल में पाया जाता है। इस परत में तापमान ऊंचाई के साथ बढ़ता है। इसका देखिए क्या खासियत है कि जैसे जैसे आप ऊपर बढ़िएगा ना, आपका तापमान बढ़ते जाएगा, आपका टेम्परेचर बढ़ते जाएगा, ठीक है। अगला जो वायुमंडल है वो है आयन मंडल, जिसको इंग्लिश में कहते हैं आयनोस्फीयर, ठीक है। ये साठ किलोमीटर से लेकर छः सौ चालीस किलोमीटर, यानी कि साठ किलोमीटर से लेके छः सौ चालीस किलोमीटर तक इसका एरिया है भैया, सबसे ज़्यादा एरिया है इसका।
इस परत द्वारा छोटी रेडियो एक्टिव तरंगे परिवर्तन की। अच्छा, इस परत में क्या होता है, जितने भी रेडियो तरंगे, मतलब कि जो आप यहाँ से इंफॉर्मेशन भेजते हैं ना वापस सतह पे, सैटेलाइट से सतह होकर इसी पे लेयर में होती है। संचार उपकरण इसी परत की ऊपर, यानी कि जितने भी संचार उपकरण होता है, टीवी, रेडियो, ये सब सब इसी परत में ये सब घटना घटती है, ठीक है। अब अगला और लास्ट परत आपका है, वो है आपका बहिर्मंडल एग्जोस्फीयर, ठीक है। इसका क्या खासियत भैया, ये आयन मंडल के ऊपर की परत है, सही बात है, जिसकी कोई ऊपरी सीमा नहीं, यानी इसका ऊपरी लिमिट कोई भी निर्धारित नहीं किया गया है, ठीक है। छः सौ छः सौ चालीस किलोमीटर से ऊपर सारा का एरिया इसका है भैया, ठीक है। इस परत में हाइड्रोजन एंड हीलियम गैस पाई जाती है। देखिए इससे यहाँ क्वेश्चन बन गया कि वह कौन सी वायुमंडल है जहाँ पे हाइड्रोजन और हीलियम गैस पाई जाती है, तो वो आपका हो गया एग्जोस्फीयर। देखिए ये हो गया आपका सभी atmosphere वायुमंडल के संरचना के बारे में, जहाँ से क्वेश्चन बनते आए हैं और क्वेश्चन आएंगे। अब हम बात करते हैं ट्रिक के बारे में, कि इसको याद कैसे करते हैं। देखिए अल्फ़ाबेट आप पढ़े हैं ना, A B C D E F G H सब, ठीक है। तो देखिए पूरा ले लेते हैं, G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, ठीक है। तो देखिए टी, यहाँ से देखिएगा टी आता है, तो चलिए troposphere हो गया आपका। टी के बाद क्या आएगा, troposphere. troposphere के बाद आपका हो गया स्ट्रेटोस्फीयर। टी के बाद एस आता है तो स्ट्रेटोस्फीयर। एस के एस के पहले क्या आता है, एम आएगा, देखिए मीसोस्फीयर, ठीक है। एम के पहले क्या आता है, आई आता है तो आयनोस्फीयर, ठीक है। और आई के पहले क्या आता है, तो एग्जोस्फीयर, देख रहे हैं। तो क्या हो गया कि अल्फ़ाबेट में उल्टा से, मतलब कि सबसे पहले उल्टा लीजिए आपको रिवर्स अल्फ़ाबेट, तो टी troposphere पहले आएगा, उसके बाद स्ट्रेटोस्फीयर, उसके बाद मेसोस्फीयर, उसके बाद आयनोस्फीयर, उसके बाद एग्जोस्फीयर, ठीक है। यानी तो फिर ऐसे ऐसे याद करिए कि ई पहले आता है तो एग्जोस्फीयर लास्ट में आएगा, उस ई के बाद फिर आई आता है तो उसके पहले एग्जोस्फीयर आएगा, फिर आई के बाद एम आएगा तो उसके पहले एमोस्फीयर आएगा। ऐसे याद कर लीजिए या फिर रिवर्स में आप याद कर लीजिए। बस इतना दिमाग में रखिए कि टी टी के बाद यस आएगा, यस के पहले यम आती है, यम के बाद आई आता है, उस पर ई आती है, तो troposphere, stratosphere, mesosphere, ionosphere, exosphere, ठीक है। कैसा लगा ये ट्रिक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और मुझे नहीं लगता है कि ये इतना वायुमंडल पढ़ लिए हैं तो इससे ज़्यादा क्वेश्चन अभी तक तो क्वेश्चन नहीं पूछे पूछे गए हैं वायुमंडल में, सिर्फ वायुमंडल टॉपिक की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, और आगे पूछे भी नहीं जाएंगे। तो ये रिवीजन के लिए आपके वो काफ़ी कम टाइम में, सोचिए पंद्रह मिनट का वीडियो हुआ जिसमें हम तीन चार मिनट तो हम अपना ही फालतू की बात बोल दिए होंगे कि ऐसे ऐसे है, ठीक है। तो काम की बात तो आपको दस बारह मिनट का ही पढ़ाया हुआ होगा, ठीक है। तो दस बारह मिनट में अगर जो आपको वायुमंडल में कौन सा कौन सी गैस पाई जाती है उसका सब परत के बारे में पॉइंट वाइज बता दिया जाए तो हमको लगता है कि दस बारह मिनट में पंद्रह मिनट में अच्छा कंटेंट डिलीवर आपके पास हो गया है, जिससे आपका टाइम भी बचेगा और काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। वही टाइम बचा कर आपके दूसरे सब्जेक्ट में डेवलप आती है, लगा सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो यहीं तक है। वीडियो कैसा लगा लाइक करिएगा ज़रूर अगर अच्छा लगा होगा। साथ ही चैनल करिए, थोड़ा सा व्यू बढ़ाइए चैनल का, शेयर करिए अपना दोस्तों के साथ। अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसी तरह से वीडियो अच्छा मस्त वीडियो आपके लिए आते रहेगा, कंटेंट एक ए वन कंटेंट डिलीवर होते रहेगा आपके लिए। ठीक है, धन्यवाद।